जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसके अंदर देखने वाले हैं Random Forest algorithm. Machine Learning के अंदर Random Forest क्या होता है और ये कैसे यूज होता है, कहाँ पे यूज होता है, इसके बारे में कॉन्सेप्ट देखेंगे हम, और हम ये भी देखेंगे ये कब मार्ज़ वजूद में आया। हमने पिछले लेक्चर में देखा कि हमारे पास बूस्टिंग का कॉन्सेप्ट था, अडेप्टिव बूस्टिंग, जिसको एडीए बूस्ट या अडा बूस्ट भी लोग कह देते हैं। यहाँ पे Random Forest है, वो आया था 1996 में। आप में से काफी लोग तब पैदा भी नहीं हुए होंगे या काफी लोग तब स्कूल जा रहे होंगे, सो हमारे पास वैरायटी है। तो 1996 में आया था एडीए बूस्ट। अगर मैं इसकी बात करूं Random Forest की, this is also an algorithm जो आपके पास आया था 2001 के अंदर, 2001 के अंदर, यानी कि 21वीं सदी का मॉडल है ये, ठीक है। अब ब्राइमन ये लेके आया था मॉडल, लेके आए थे मैं कहूंगा, because we should give respect, बेशक अपनी जुबान है, यहाँ पे तो खैर सीधा कह सकते हैं ऑथर का नाम ये था। ये बैगिंग अप्रोच के ऊपर काम करते हैं। बैगिंग मैंने आपको कल भी बताया था, दोबारा मैं समझा देता हूँ ताकि आपको और समझ आ जाए इसकी। बैगिंग क्या होती है, आपके पास एक डेटा सेट है लाइक this, ये आपका पूरा डेटा है, आप इसको छोटे-छोटे सबसेट में तोड़ते हैं और यहां से डिसीजन ट्री हर सबसेट का सेपरेटली निकालते हैं, ठीक है, पैरेलल फैशन के अंदर। सही हो गया, and you go forward with the analysis. अब यहां पे अगर आप गौर करें बैगिंग के अंदर बूस्टिंग के लिहाज से क्या फर्क आता है, बड़ा एक सिंपल सा फर्क है, वो सिक्वेंशियल है बूस्टिंग, बैगिंग जो है आपके पास this is parallel fashion. Parallel जब कोई चीज चलती है पैरेलल फैशन में कंप्यूटेशन आपकी स्पीडी होती है। मिसाल देता हूं आपको, पैरेलल कंप्यूटेशन या पैरेलल कंप्यूटिंग जो है ना, this is one of the terms जो क्लाउड कंप्यूटर में यूज की जाती है। आप एक प्रोसेस को बड़े को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ें, और अगर आपका 8 कोर का पीसी है ना, आप उसको कहें कि 8 प्रोसेस आप एक-एक कोर पे दे दो, तो that comes under the parallel fashion, ठीक है। अगर आप वही काम सिक्वेंशियल में कर रहे हो तो आप कर ही नहीं सकते पैरेलल फैशन में। क्या ख्याल है? क्योंकि आपने एक ही डिसीजन को आगे लेके जाना है ना, एक डिसीजन ट्री को। So that is why we are using this term parallel computation here. इसकी वजह क्या है? पहला ही जवाब इसका ये होगा कि इसमें जो कंप्यूटेशन होगी वो स्पीडी होगी as compare to AdaBoost. Simply क्यों? क्योंकि ये पैरेलल फैशन में चल रही है। अगर आपके 4 कोर भी हैं सिस्टम के तो आप 4 प्रोसेस इजीली कर सकते हैं, ठीक है। अब आप इसको खुद से भी डिसाइड कर सकते हैं, वो आएगा आपकी हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग के अंदर, ठीक है, we will see that. अब ये सबसेट और ये ट्रीज और ये सारा काम पैरेलल फैशन में क्यों किया जाता है?
इस मेथड को बाय द वे अगर कोई आईटी से रिलेटेड हैं आप, जाहिर बात है डेटा साइंटिस्ट हैं सारे के सारे, बूटस्ट्रैपिंग का बड़ा कॉन्सेप्ट आपने सुना होगा कि जो बूटस्ट्रैपिंग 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 क्या होती है बूटस्ट्रैपिंग, आप बता सकते हैं मुझे यहाँ पे? अगर आप कीवर्ड लिखें जरा इंटरनेट पे और बूटस्ट्रैपिंग को चेक करें कि ये क्या है, आपको फिर एक छोटी सी डेफिनेशन मिलेगी, बड़ी हैवी किस्म की है वो। अगर आपके सामने डेफिनेशन आई है तो आपको जो मैं अभी चीज बता के हटाऊं इससे रिलेटेड होगी वो बैगिंग के अंदर। चले मैं आपको बता देता हूँ, आपको समझ आ जाएगी इजीली। एक डेटा सेट को रेंडमली छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड करके उसकी प्रोसेसिंग करना, ठीक है। और यूजुअली आईटी के अंदर आप छोटे से प्रोसेस को स्टार्ट कर देते हैं और बाकियों को कहते हैं कि इसके तरीके से आगे चल जाओ, ठीक है। So you do these kind of things there. अब सैंपल की बात यह है कि आपका जो डेटा है ना उसको रैंडमाइज छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड करना सब सैंपल्स में for each iteration of growing tree. अब ये ईच इटरेशन है, तो यहाँ पे जो मैंने इटरेशंस ड्रा की हैं ये चार इटरेशंस यहाँ पे चल रही हैं, ठीक है। ये ग्रोइंग ट्री है, यहाँ से ट्री ग्रो करना है आगे लाइक दिस, ठीक है। लीफ नोड, पेरेंट नोड में जितनी भी मैंने आपको एग्जांपल दी थी, यहाँ से आगे ग्रो करने हैं चार के चार। बूटस्ट्रैपिंग क्या करती है, इन सभी को चार हिस्सों या पांच हिस्सों या दस हिस्सों जितना भी आप बताएं उसमें डिवाइड कर देगी। You can set this parameter. Secondly, उनको डिवाइड करने के बाद हर इटरेशन को सेपरेट आप डील कर सकते हैं पैरेलल फैशन के अंदर। नाउ व्हाट विल हैपन, अगर इसमें आप रिग्रेशन की प्रॉब्लम कर रहे हैं तो आपके पास क्या होगा, इन सभी का मीन आ जाएगा आपके पास। अगर आप किसी रिग्रेशन की प्रॉब्लम को डील कर रहे हैं तो यहाँ पे इसके मीन को कैलकुलेट करके आप फर्दर आप बता सकते हैं कि रिग्रेशन का आंसर ये आ रहा है। अगर ये क्लासिफिके, सॉरी मीन के अंदर अगर आप देखें कि एक बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, उसे भी आप डायरेक्टली आगे लेके जा सकते हैं।
आप ये वो भी चेक कर सकते हैं और मीन को भी ले सकते हैं। सेकंड आप ये कर सकते हैं, अगर क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम है, you actually calculate the probability of these all four things और उनको आप कलेक्ट करके एक पॉइंट पे ले आते हैं, and then you see the mean probability, या आप उन सभी प्रोबेबिलिटी को इकट्ठा कर लेते हैं with the help of different models. और बा-, बाकायदा ये आप नहीं करते, ये आपका Machine Learning का एल्गोरिथम खुद ब खुद कर रहा होता है जब साइकिट लर्न के अंदर, अंदर आप इसको डील कर रहे होते हैं। तो अब इसमें और अडेप्टिव बूस्टिंग के अंदर क्या फर्क आया? एक तो पैरेलल फैशन का है, एक सिक्वेंशियल का है। Then the second thing is, इसमें क्या होगा, एक वीक लर्नर नहीं इंप्रूव हो रहा, यहाँ पे चार वीक लर्नर्स इकट्ठे इंप्रूव हो रहे हैं, चार या चार से ज्यादा, मतलब मल्टीपल वीक लर्नर्स। और जब ये मल्टीपल इकट्ठे इंप्रूव हो रहे हैं, वही चीज के कोर कंप्यूटेशन चल रही है यहाँ पे, जिससे क्या होगा, आपका ओवरफिट नहीं होगा मॉडल। ओवरफिट क्या होता है कि नॉइजी डेटा को वो बीच में डेटा कंसीडर करता है। अब आप खुद सोचें, जितना नॉइज था इस डेटा के अंदर वो सभी में आपस में डिवाइड नहीं हो गया? तो अगर डिवाइड हो गया तो नॉइज तो वैसे ही जाता रहा उसमें से, तकरीबन छोटे छोटे टुकड़ों में बांट के हम सेपरेटली उसको ग्रो कर रहे हैं, तो एरर के चांसेस कम हो गए, यानी कि ओवरफिटिंग के चांसेस कम हो गए। ठीक है, तो नॉइज जो है आपका यहाँ पे कम हो गया। इसका मतलब क्या है कि random forest can deal with the noisy data. अगर नॉइजी डेटा है तो यहाँ पे डील कर सकता है। ठीक है, अब आगे बात करते हैं द एल्गोरिथम। यहाँ पे जो हमारा एल्गोरिथम है, अब इसमें एक और कॉन्सेप्ट फिर आ जाता है। अब अगर ये ओवरफिटिंग नहीं कर रहा, यानी कि ये नॉइज को नहीं देख रहा, ज्यादा नॉइज को कंसिडर नहीं कर रहा, तो पॉसिबिलिटी है कि ये अंडरफिटिंग की तरफ चला जाए, कि ट्रेन ही ना हो सही तरीके से, क्योंकि हमने हर किसी में नॉइज को डिवाइड कर दिया और ऑटोमेटिकली सैंपल, सैंपल जब रैंडमाइज हुआ तो इसमें डिवाइड हो गया, तो इसमें अंडरफिटिंग होने के चांसेस हैं। उसको कैसे रिमूव किया जाता है? उसको रिमूव किया जाता है अगर आप पहले से प्री प्रोसेस डेटा कर लें, या आप इसके अंदर डेटा जब डालें तो इसको डिफरेंट किस्म की टर्म्स असाइन कर दें, जो हम आगे पढ़ने भी वाले हैं। टर्म्स का मैं नाम नहीं अभी लेता, सिर्फ आपको बताने के लिए कि you can actually randomize this, uh, random forest, और इसके अंदर दो तीन रेगुलराइजेशन की टर्म्स को आप यूज करके आप अपनी तरफ से डेटा को अंडरफिट या ओवरफिट होने से बचा सकते हैं। ठीक है, और आपका मॉडल जो है वो ऑप्टिमम परफॉर्म करता है। By the way, overfitting and underfitting के चांसेस हर मॉडल में होते हैं। You have to optimize the, uh, hyper parameters to be on the same, uh, optimum level या ऑप्टिमाइज एल्गोरिथम को बनाने के लिए।
अच्छा, एक और फर्क इनमें, अडेप्टिव बूस्टिंग क्या करता है, वो सारे के सारे फीचर्स, ऑल फीचर्स एक ही ट्री में ले आता है, ऐसे ही है। यहाँ पे क्या होता है, आपके सबसेट फीचर्स के भी डिवाइड होते हैं। जब सैंपल आपने सबसेट करना है ना, आपकी सिर्फ रोज नहीं डिवाइड होनी, आपके फीचर्स भी डिवाइड होने, ठीक है। मतलब सारे के सारे फीचर्स एक में नहीं चले जाने, आपके फीचर्स भी इसके अंदर डिवाइड होने, so few features in each, ठीक है। अब ये कहाँ पे अच्छा परफॉर्म करता है, कहाँ पे बुरा, दोनों चीजें हम देखते हैं। पहली चीज, नॉइजी डेटा के अंदर अच्छा परफॉर्म कर लेता है। दूसरी चीज, आउटलायर्स हैं, यानी कि नॉइज आउटलायर्स जो होता है वो हो तो कोई मसला नहीं होता इसे इतना, इसकी एक्यूरेसी फिर भी अच्छी रहती है दूसरे एल्गोरिथम की निस्बत। तीसरी चीज, ये फास्ट है, ठीक है, अच्छे से मुराद मैं एडवांटेजेस बता रहा हूँ, ठीक है। फास्ट है तो जब आपका डेटा आपने फास्ट करना हो तो उसके लिए है। अब लग, देखने को लग रहा होगा ये तो चार चार डिसीजन ट्री बना रहा है, ये तो स्लो होना चाहिए, ऐसे ही है ना, देखने को ये लग रहा है, लेकिन जो पैरेलल कंप्यूटेशन है उसकी वजह से ये फास्ट है कि आप एक एक कंप्यूटर के एक कोर को एक चीज असाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब इसका एक बड़ा प्रॉब्लम ये है कि इसके हाइपर पैरामीटर्स बहुत ज्यादा हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने एक्यूरेसी लेनी है ना किसी भी मॉडल से, उसकी ट्यूनिंग पैरामीटर्स हमेशा ज्यादा होंगे, ठीक है। मैं बड़ा आपको ना टू द पॉइंट चीजें बता रहा हूँ ताकि वो क्या कहते हैं उसे कि प्रॉब्लम ना हो आपको समझने के लिए कौन कौन सी चीजें यहाँ पे हमने देख, देखनी है और कौन सी स्किप करनी है। अच्छा जी, हाइपर पैरामीटर जो इसमें कंसीडर करने हैं, सबसे पहला मैं यहीं पे इस वजह से लिख रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग की बात हुई है। सबसे पहला नंबर ऑफ फीचर्स, दूसरा नंबर ऑफ ट्रीज। अच्छा मुझे एक बात बताएं, नंबर ऑफ ट्रीज आप डिसाइड करेंगे तो नंबर ऑफ सब सैंपल्स भी तो डिसाइड हो गए ना सेम ही, क्या ख्याल है? क्योंकि हम स्टार्ट से सब सैंपल्स या ट्री को दे रहे हैं ना, तो नंबर ऑफ ट्रीज और नंबर ऑफ सब सैंपल सेम चीज है। फिर आगे मैक्सिमम डेप्थ ऑफ ट्री, कि इतनी डेप्थ होनी चाहिए मैक्सिमम एक ट्री की। अब इसके बाद एक, एक और हाइपर पैरामीटर है कि हर लीफ नोड के अंदर कितने number of samples at the end बचने चाहिए, ठीक है। So that's another hyper parameter कि कितने सैंपल्स बचेंगे हर लीफ नोड के अंदर बिफोर एंड आफ्टर। सो ये हम दोनों चीजें चेक करेंगे बाय द वे। और इसके अलावा इसके और भी काफी हाइपर पैरामीटर्स हैं, लेकिन ये तीन जो है बेसिकली ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी आप जब एडवांस लेवल पे जाएंगे then you can actually learn when you are inside the random forest algorithm, और कभी आप इसको लगाएं तो कब यूज नहीं करना चाहिए इसे। मैं यहाँ पे लिखूंगा कि इसे तब नहीं यूज करना चाहिए जब आपका टाइम सीरीज का डेटा है, ठीक हो गया। और अगली बात ये कि टाइम सीरीज का डेटा इस वजह से इसमें नहीं यूज कर सकते क्योंकि जब आप टाइम का एक फैक्टर इन्वॉल्व कर देते हैं ना प्रेडिक्शन में कि एक दिन बाद बताओ, दो दिन बाद बताओ, तीन दिन बाद बताओ, यानी कि सीजनैलिटी का इफेक्ट आ जाता है। अगर आप छह माह बाद किसी चीज को प्रेडिक्ट कर रहे हैं और छह माह बाद गर्मियां हैं, ठीक है, अभी आप सर्दियों में हैं, तो वो डेटा खराब करेगा Random Forest की ट्रेनिंग को। लेकिन there are few optimization in random forest model where you can use these models in time series data set. अब इस एल्गोरिथम के अंदर अगर आप अच्छी परफॉर्मेंस लेना चाहते हैं, क्योंकि इसके हाइपर पैरामीटर ज्यादा हैं, इस वजह से यूजर को ज्यादा ट्रेन होना पड़ेगा इस मॉडल को समझने के लिए टू गेट मोर एक्यूरेसी। तो अडेप्टिव बूस्टिंग का मैंने आपको बता दिया था, इसके अंदर हमने क्या देखा जी, अभी हम, अ, Random Forest को देखे थे। अब Random Forest सारी बात है साइकिट लर्न के थ्रू हो जाता है, अडेप्टिव बूस्टिंग भी हो जाता है। अब तीसरा हमारे पास आएगा XG boost, extreme gradient boost. अब वो देखते हैं, फिर इन तीनों में फर्क करके देखेंगे।